हेलो फ्रेंड्स, आज हम Unboxing करने वाले हैं हीरो के Clutch Housing की, जो कि MAKINO company का है। MAKINO company का Clutch Housing है, जो कि Splendor, Splendor plus, H F Deluxe, C D Deluxe, Passion plus, Passion Pro सब में लग जाएगा, सौ सीसी और एक सौ दस सीसी में। जो कि आप अगर ओरिजिनल डालेंगे तो आपको एक हज़ार रुपीज़ या ग्यारह सौ रुपये के आसपास पूरे का पूरा Clutch Housing असेंबली मिलेगा। उसके साथ रबड़, रिवेट और गियर सब कुछ एक साथ में आएगा। अगर आपको कम खर्चे में लगाना हो तो आप MAKINO company का सिर्फ Clutch Housing लगा सकते हैं, जो का बहुत अच्छा आता है। अब देखेंगे, इसमें लिखा हुआ है clutch housing suitable for Hero Honda C D, Splendor और पैशन, जो कि सौ सीसी की बाइक में सभी में लग जाएगा। यहाँ पे MAKINO company clutch plate, disc brake और ब्रेक शूज सब कुछ बनाती है। अब इसकी एमआरपी देखते हैं। इसकी एमआरपी है दो सौ बयासी रुपीज़। इसके साथ आपको कुछ डिस्काउंट भी मिल जाएगा। ये उत्तराखंड हरिद्वार की कंपनी है और इसका पार्ट नंबर है seven M three double zero one C A P. और यहाँ पे कस्टमर केयर भी नंबर दिया हुआ है। अब इसको खोल के देखते हैं हम। अभी मैं इसके Clutch Housing के साथ साथ इसके रबड़ और इसके रिवेट भी हमें साथ में मिले हैं। आप देख सकते हैं Clutch Housing में MAKINO लिखा हुआ है और यहाँ पे सोलह लिखा हुआ है। इसका मतलब है कि ये दो हज़ार सोलह में मैन्युफैक्चरिंग हुआ है। आप देख सकते हैं इसकी क्वालिटी तो ठीक ठाक है। अगर आपको कम पैसों में चलाना है तो आप ये ले सकते हैं, वरना आप ओरिजिनल ही लीजिए, क्योंकि इसका फिटिंग अच्छी तरह से नहीं हुआ तो ये Clutch Housing आवाज़ करेगा और इसका गियर भी आवाज़ करेगा। इसका रिवेट का फिटिंग अच्छी तरह से नहीं हुआ तो आपके गियर में भी तकलीफ़ होगी। अगर आपको इसका फिटिंग अच्छी तरह से नहीं आता है तो आप पूरा असेंबली ही ओरिजिनल लीजिए, ये डालने की मत सोचिए। इसके साथ साथ इसमें हमें छः रबड़ और छः रिवेट मिले हैं।
अगर आपको रिवेट का फिटिंग अच्छी तरह से आता हो तब भी इस Clutch Housing को लगाना चाहिए, वरना आपको ओरिजिनल ही लेना चाहिए। रबड़ में कुछ लिखा हुआ है नंबर जे पी एच, सो कुछ कंपनी ने अपना कुछ नंबर लिखा हुआ है। इस रबड़ को जहाँ पे एक तरफ से टेपर किया हुआ है, घिसा हुआ पार्ट फिनिशिंग दिया हुआ है और दूसरी तरफ नहीं दिया हुआ है फिनिशिंग। अब हम इसको किस तरह लगाना है मैं आपको बताऊंगा। एक Clutch Housing है, इसमें जो ऊपर की तरफ जो दिया हुआ है हिस्सा टेपर वाला फिनिशिंग वाला, उसको हमें ऊपर की तरफ रखना है इस तरह। ऐसे ये फिट होगा रबड़ और यहाँ पे गियर आएगा और बाद में उसका रिवेट लग जाएगा। अगर आपको रिवेट का फिटिंग अच्छी तरह से नहीं आता है तो आपको ये Clutch Housing नहीं लगाना चाहिए, पूरा का पूरा असेंबली ले लेना चाहिए। अगर रिवेट का जब भी आप फिटिंग करते हो दो एक दोनों सामने सामने रिवेट ही आपको लगाना चाहिए ताकि गियर टेढ़ा ना हो, अच्छी तरह से फिटिंग हो और रिवेट हो सके। अच्छी तरह से फिटिंग नहीं होगा तो आपका Clutch Housing आवाज़ करेगा और आपको गियर में भी दिक्कत होगी। इसका फिनिशिंग तो अच्छा नहीं है, एकदम local जैसा है, आप देख सकते हैं। इसका भी कुछ अच्छी तरह से फिनिशिंग नहीं है, लेकिन आपका बजट बहुत ही ज़्यादा कम हो तो आप चला सकते हैं, वरना ये डलवाना नहीं चाहिए। इसका फिनिशिंग तो मुझे तो अच्छा नहीं लगा, लेकिन कम बजट की वजह से आप डाल सकते हैं इसको, वरना ये डलवाना ही नहीं चाहिए। मेरा मानना यही है कि आप इसको मत डलवाइए, ओरिजिनली डलवाइए। लेकिन मेरा कस्टमर ये लेके आया था, इसलिए मैंने सोचा कि इसका Unboxing कर दूं और आपको दिखा दूं कि local पार्ट कैसा आता है और इसकी क्वालिटी कैसी होती है। आप देख सकते हैं यहाँ भी घिसा हुआ नहीं है, एल्यूमिनियम ऊपर की तरफ है, कुछ फिनिशिंग कहीं पे भी नहीं दिया हुआ है। यहाँ पे फिनिशिंग नहीं है, यहाँ पे भी फिनिशिंग नहीं है, यहाँ पे भी फिनिशिंग नहीं है। अगर यहाँ कहीं पे भी फिनिशिंग ना हो तो चलेगा, लेकिन यहाँ पे तो फिनिशिंग होना ही चाहिए क्योंकि यहाँ पे क्लच प्लेट चलती है। इसलिए मैं इसे आपको डालने को रिकमेंड नहीं करूँगा, आप ओरिजिनल ही डालिए।
फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी इस जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और आपको ऐसी वीडियो दूसरी कोई चाहिए पार्ट्स की Unboxing की तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोगों को भी पता चल सके कि लोकल पार्ट डलवाना क्यों चाहिए और क्यों नहीं डलवाना चाहिए। Thank you.